ये देखिए गाइस, यम्मी टेस्टी हम सब्ज़ी बना करके तैयार करेंगे दम आलू की सब्ज़ी, जो कि बिना लहसुन बिना प्याज के बनेगी, बहुत टेस्टी बहुत यम्मी। तो देखिए कि ये हम रेसिपी कैसे बनाते हैं। काफ़ी अच्छी ये रेसिपी आप लोगों को लगने वाली है, क्योंकि इतनी यम्मी इतनी टेस्टी बनेगी। और सिंपल, सिर्फ सिंपल ही मसालों से, घर के जो मसाले होते हैं सिंपल मसाले, बस उन्हीं से, कोई विशेष मसाला नहीं ऐड करेंगे। यहाँ तक हम गरम मसाला भी ऐड नहीं करेंगे। तो चलिए, हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस ये देखिए, हमने कुछ आलू ले लिए हैं जिनको हमने छील लिया है पीलर की सहायता से। तो ये थोड़े से बड़े आलू हैं, हम इसका हाफ करेंगे, यानी एक आलू के हम दो टुकड़े करेंगे। फिलहाल ये मीडियम साइज़ के आलू हैं, आप अगर ऐसे ही रखना चाहते हैं तो आप मीडियम साइज़ के आलू भी ले सकते हैं। तो आज हम बनाने जा रहे हैं दम आलू की रेसिपी। तो देखिए हमारे तरीके से कि हमने कैसी बनाई है ये रेसिपी। तो ये देखिए हमने आलू को कट कर लिया है और अब इसमें हम करेंगे ऐसे थोड़े थोड़े से छेद, क्योंकि ये भी बहुत ज़रूरी होते हैं जिससे कि दम आलू जो आलू हैं इनके अंदर फ्लेवर जा सके। तो देखिए गाइस, अब हम क्या करेंगे, सारे के सारे आलूओं को ऐसे छेद कर लेंगे पीलर की सहायता से, या फिर आप फॉग भी ले सकते हैं। और ये टेस्टी सब्जी बहुत यम्मी लगने वाली है आप लोगों को। तो ये देखिएगा, एक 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 पतीले में हमने ले लिया है पानी और उसको बॉयल कर लिया है। अब इसमें अपने आलू हम ऐड कर देंगे और इनको हम सिक्सटी परसेंट कुक कर लेंगे। यानी बॉयल करना है हमको सिक्सटी परसेंट, क्योंकि आगे हम जब सब्जी बनाएंगे तो आगे कुक होंगे। लगभग लगभग फोर्टी परसेंट हमको आगे कुक करना है। तो इसी तरह से हम कर लेंगे। देखिए जब तक हमारे आलू बॉयल होते हैं तब तक हम बना लेते हैं अपना मसाला, जो कि हमको अच्छे से बनाना है। तो ये हमने दो टमाटर ले लिया है और एक इंच एक इंच अदरक का टुकड़ा। और टमाटर आप देख सकते हैं कितने अच्छे से यम्मी से है टमाटर, बिल्कुल रेड है। तो उनका देखिए पेस्ट बना लिया है। आपके पास अदरक का पेस्ट रखा है तो आप वो डाल सकते हैं, हमारे पास नहीं था तो हमने टमाटर में ही अदरक को ग्राइंडर में ग्राइंड कर लिया। तो ये देखिए आलू हमारे लगभग सिक्सटी परसेंट कुक हो चुके हैं। हमने अपनी नाइफ़ की सहायता से देखा तो हमारी नाइफ़ अंदर बहुत आसानी से इंसर्ट हो रही है। तो इसको हम क्या करेंगे, एक छलनी की सहायता से आलूओं को हम बाहर निकाल देंगे। देखिए हम बाहर निकाल ले रहे हैं आलूओं को, और इसका पानी फेंकेंगे नहीं क्योंकि आगे हमें इसका पानी इस्तेमाल करना है। तो ये देख सकते हैं। तो अब हम अपना एक पतीला ले लेंगे जिसमें हम अपनी सब्जी बनाएंगे। तो ये देखिए छः से सात स्पून हम ऑयल डाल डाल लेंगे, क्योंकि देखिए हम दम आलू बना रहे हैं तो इसमें दम तो होना चाहिए ना। तो इसलिए छः से सात स्पून नॉर्मल हमने डाल लिया है ऑयल। और ऑयल हमने मस्टर्ड ऑयल लिया है, तो उसको धुआंधार खूब अच्छे से गर्म करना है। तो ये गर्म हो चुका है, तो अपने आलू हम इसमें ऐड कर देंगे और इनको हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे चलाते हुए।
फ्राई इतना करना है कि आलूओं के ऊपर जो है वो अच्छी सी एक परत आ जाए फ्राई फ्राई करने की। तो ये देख सकते हैं हल्की हल्की सी हमारे आलू फ्राई दिखने लगे हैं। एक ऊपर से हल्की परत आ चुकी है तो अब इनको हम निकाल कर रख लेंगे और इसी ऑयल में थोड़ा सा ऑयल और बढ़ाएंगे, लगभग एक स्पून के करीब, एक से दो स्पून के करीब। और ये देखिए हमारा ऑयल हो चुका है तो अब इसमें हम डालेंगे एक स्पून के करीब जीरा। देखिए इसको भूनने देंगे और अपना डाल देंगे वो जो अदरक और टमाटर का पेस्ट बना करके रखा था तो उसको ऐड कर देंगे। देखिए आप हम ड्राई मसाले अब यूज़ करेंगे, क्योंकि अगर आपने ऑयल में ही ड्राई मसाले डाल दिए ना तो वो हमारे जल जाएंगे, इसीलिए हमने टमाटर का पेस्ट डाला है। अब हम डालेंगे अपने ड्राई मसाले। तो देखिए ड्राई मसालों में हम सिंपल से मसाले लेंगे। एक स्पून धनिया पाउडर, एक स्पून हल्दी पाउडर, एक स्पून मिर्च पाउडर, आप जितना तीखा खाएं आप उस हिसाब से ऐड कर सकते हैं। ये लाल मिर्च है, कश्मीरी मिर्च पाउडर, तो ये हमने ले लिया हाफ स्पून। और ये हींग हमने दो से तीन पिंच डाल दी है। इन मसालों को हम अब अच्छे से फ्राई करेंगे। देखिए टमाटर होने की वजह से ये मसाले मसाले हमारे सारे अच्छे से पक जाएंगे, मतलब कुक हो जाएंगे अच्छे से, तो ये जलेंगे भी नहीं। देख सकते हैं लगभग लगभग कुक होने लगे अच्छे से, ऑयल दिखने लगा है ऊपर ऊपर। तो इसको अभी और अच्छे से भूनेंगे, क्योंकि मसाले आप जितने अच्छे से भूनेंगे ना सब्जी का टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। तो ये देखिए रोज़मर्रा में जो हम दूध गर्म करते हैं और उसको फ्रिज में रख देते हैं, तो वही मलाई हमने ले ली है दो स्पून के करीब। ये देखिए यानी दूध बॉयल करिए और फ्रिज में रख देते हैं, उसके ऊपर की जो मलाई जम जाती है बस उसी मलाई को डालना है। इस मलाई से इस सब्जी का टेस्ट एकदम क्रीमी और बहुत बहुत ज़्यादा क्रीमी और यम्मी बनेगा। तो देखिए इसको अब हम क्या करेंगे, टमाटर के साथ मलाई को भी अच्छे से भून लेंगे, जिससे कि इसमें दूध की स्मेल ना आए। तो ये देखिए धीमे धीमे भून रही है हमारी मलाई। देखिए इसे मसाले को जितना धीमे धीमे अच्छे से भूनेंगे ना उतना ही सब्जी का स्वाद निखर कर आएगा। तो ये देख सकते हैं इस तरह से हम भून लेंगे। और अब देख सकते हैं गाइस हमने मसाले भून लिए हैं, तो ये लगभग लगभग तली छोड़ने लगा है और इसमें ऑयल भी दिखने लगा है। तो बस इसी स्टेज पर हमको, इसी स्टेज तक हमको फ्राई करना होता है मसालों को अच्छे से। और अब हम इसमें अपने ऐड करेंगे आलू, जो कि हमने बॉयल करके और फ्राई करके रखे हुए हैं। तो आप ये देख सकते हैं अब इसमें हम अपने आलू ऐड करेंगे। और आलू ऐड करने के बाद हम आलू को मसाले के अंदर मिक्स करके इसमें ऐड करेंगे पानी। तो ये देखिए मिक्स कर रहे हैं।
देखिए गाइस, हम अपने उसी पानी का इस्तेमाल करेंगे जिसमें हमने बॉयल किया था। ये देखिए गाइस, हम कस्तूरी मेथी डालना भूल गए थे, जो कि हम अब डाल रहे हैं। आप लोग चाहें तो मसाले में ही डालकर फ्राई कर सकते हैं। वैसे हमारी होममेड कस्तूरी मेथी है तो वो वैसे ही स्मेल करेगी, तो हम आलू के साथ डालकर ही भून ले रहे हैं। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे पानी, टेस्ट के हिसाब, ग्रेवी के हिसाब से, जितना हमें ग्रेवी चाहिए थी उसी हिसाब से हमें चाहिए। और वो पानी, ये पानी हमने उसी पानी को इस्तेमाल किया है जिसमें हमने आलू बॉयल किए थे। और एक बात, हमने इसमें नमक नहीं सब्जी में ऐड किया हुआ। क्यों? क्योंकि हमने जो बॉयल करते समय पानी में नमक डाला था तो उसमें नमक पर्याप्त मात्रा में है। अगर आप उस पानी का इस्तेमाल नहीं करते हैं, दूसरा ताज़ा साफ़ पानी डालना चाहते हैं, तो आप नमक का ऐड कर दें नमक को, ठीक है। अब इसे हम कुक कर लेंगे। ये देखिए बॉयल अच्छे से आने लगा है, ये देख सकते हैं। तो इसको हम एक बार स्टर कर देंगे ऐसे। और ध्यान रखना होगा आप कि हमारा, हमारी जो सब्जी है वो बाहर बॉयल होकर ना आए। तो इसको जितनी आप पका लीजिए इसको। आलू देखिए हम तोड़ कर देख रहे हैं तो हमारी सब्जी बन चुकी है, पक चुकी है। आपको जितनी गाढ़ी ग्रेवी चाहिए उतनी थिक ग्रेवी बना सकते हैं। तो देखिए हमने इसमें हरी धनिया ऐड करी है और अब हम इसे मिक्स करके करेंगे सर्व। देखिए हम इसमें गरम गरम मसाला नहीं डाल रहे हैं, आप लोग अगर डालना चाहें तो आप डाल सकते हैं। बिना गरम मसाले के ही हमारी सब्ज़ी इतनी अच्छी और इतनी यम्मी बन रही है, तो देख सकते हैं। तो चलिए इसको सर्व करते हैं। ये देखिए गाइस कितनी यम्मी लग रही है। हमने बोला भी था कि हम आज बिल्कुल सिंपल से इंग्रेडिएंट से हम अपनी सब्ज़ी बनाएंगे, बनाकर तैयार करेंगे, तो इसी वजह से हमने ज़्यादा कुछ नहीं ऐड किया है। तो ये देखिए कितनी यम्मी लग रही है। बच्चों को भी ये सब्ज़ी बहुत बहुत भान, भाने वाली है। इतनी टेस्टी, इतनी यम्मी, क्रीमी क्रीमी टेक्सचर वाली दम आलू की सब्ज़ी। तो अगर हमारी ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो please like, subscribe and share. मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye.